क्या आपने कभी जर्ने को फुस फुसाते सुना है? यह एक ऐसा अनुभव है जो शब्दों में बया करना मुश्किल है. जब आप एक जर्ने के पास खड़े होते हैं तो उसकी आवाज में एक अनोखी मिठास होती है. जैसे कि वह आपको कोई पुरानी कहानी सुना रहा हो, ऐसा लगता है जैसे हवा में कोई रहस्य बह रहा हो. यह रहस्य आपको अपनी और खींचता है, आपको उस अद्रश्य धागे की और ले जाता है जो जर्ने की आवाज में बन्धा होता है. जब मैंने पहली बार Blue Nile Falls के बारे में सुना तो मुझे ऐसा ही महसूस हुआ यह जर्ना अपनी अद्वितियता और भग्विता के लिए प्रसित है इसके बारे में सुनते ही मेरे मन में एक अजीब सी उत्सुकता जाग उठी लोग इसकी खूबसूरती के किस्से सुनाते थे वे बताते थे कि कैसे यह जर्ना अपने चारों और की प्रकृती को जीवन्त कर देता है कैसे इसकी हर बूंद में एक कहानी छुपी होती है वे इसकी शक्ती की कहानिया सुनाते थे कहते थे कि जब आप इसके पास खड़े होते हैं तो उसकी गर्जना आपके दिल की धड़कन को तेज कर देती है यह एक ऐसा अनुभव है जो आपको जीवन भर याद रहता है मुझे पता था कि मुझे इसे खुद देखना होगा मैंने तैय किया कि मैं इस अद्भुत जरने की यात्रा पर जाऊंगा और उसकी फुसफुसाहट को खुद सुनूँगा मेरा सफर प्लेन से शुरू हुआ आसमान से नीचे देखते हुए मैंने सोचा कि यह यात्रा कितनी रोमान चकोगी हरे भरे जंगल, उंचे पहाड और नीले आसमान के बीच से गुजरते हुए मैं अपने गंतव्य की ओर बढ़ रहा था फिर एक उबढखावण बस की सवारी यह सवारी भी अपने आप में एक अनुभव थी बस की खिड़की से बाहर देखते हुए मैंने देखा कि कैसे प्रकृती ने अपने रंग बिखे रहे हुए थे हर मोड पर एक नई तस्वीर, हर जटके पर एक नई कहाने आखिरकार मैं एक धूल भरे रास्ते पर चल रहा था यह रास्ता मुझे उस जर्ने की ओर ले जा रहा था जिसकी फुसफुसाहट मैंने सुनी थी हर कदम के साथ मैं उस रहस्य के और करीब आ रहा था हर कदम मुझे फुसफुसाहट के करीब ला रहा था जर्ने की आवाज अब साफ सुनाई देने लगी थी उसकी गर्जना में एक अनोखी मिठास थी जैसे कि वह मुझे अपनी और गुला रहा हूँ मैं बहुत उच्साहित था मेरे दिल की धड़कन तेज हो रही थी जैसे जैसे मैं जर्ने के करीब पहुँच रहा था उसकी फुसफुसाहट और भी सपश्ट हो रही थी यह एक रोमांज था यह यात्रा सिर्फ एक जर्ने तक पहुँचने की नहीं थी बलकि एक आत्मा की खोज की यात्रा थी उस जर्ने की फुसफुसाहट में मैंने अपनी आत्मा की आवाज सुने यह एक ऐसा अनुभव था जो मुझे जीवन भर याद रहेगा बलू नाइल नदी इथियोपिया की एक बहुत बड़ी नदी है यह नदी अफ्रीका की सबसे महत्वपून नदियों में से एक है और इसका एतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व भी बहुत अधिक है Blue Nail नदी का स्रोथ इथियोपिया के ताना जील से होता है और यह नदी सूडान में जाकर घ्याइट नदी से मिलती है इस संगम के बाद यह नील नदी के नाम से जानी जाती है जो दुनिया की सबसे लंबी नदी है यह जमीन पर नीले रिवन की तरह है जब आप इसे उपर से देखते हैं तो यह नदी एक नीले रिबन की तरह दिखती है जो एथियोपिया के हरे भरे परिद्रिश्य के पीच से बहती है यह द्रिश्य इतना मनोहक है कि इसे देखकर आप मंत्र मुख्ध हो जाएंगे बलू नाइल नदी का पानी साफ और शीतल होता है जो इसे और भी आकर्षक बनाता है बलू नाइल फॉल्ड वह जगा है जहां नदी अपनी ताकत दिखाती है यह जरना एथियोपिया के सबसे प्रसित्ध प्राकृतिक्स धलो मेंसे एक है Blue Nail Falls की उंचाई लगबग 45 मीटर है और यह जर्ना बहुत ही शक्तिशाली है जब पानी उंचाई से नीचे गिरता है तो उसकी गर्जना दूर दूर तक सुनाई देती है यह जर्ना देखने में जितना सुंदर है उतना ही अधुद भी है पानी उंची चट्टानों से नीचे गिरता है यह दृष्य बहुत ही रुमान्चक होता है जब पानी चट्टानों से टकराता है तो उससे एक धुंद सी बनती है जो चारों और फैल जाती है यह धुंद सूरज की किरणों के साथ मिलकर एक इंद्र धनुष का निर्बान करती है जो इस दृष्य को और भी मनमोहक बना देता है यह बहुत ही सुंदर नजारा है क्या आप जानते हैं ब्लू नाइल फॉल्स को देखने के लिए हर साल हजारों परिटक यहां आते हैं यह जगह न केवल अपनी प्राकरतिक सुंदर्ता के लिए प्रसिद्ध है बलकि यहां की जैव विविधता भी बहुत सम्रिद्ध है यहां के जंगलों में कई प्रकार के पर्यजीव और पक्षी पाये जाते हैं जो इस क्षेत्र को और भी खास बनाते हैं ब्लू नाइल फॉल्स को इथियोपिया में टिसवे कहते हैं यह नाम अमहारिक भाशा से लिया गया है जो इथियोपिया की प्रमुक भाशा है तिस अवेकार्थ है धूमरपान करने वाला पानी यह नाम इस ज़रने की विशेशता को दर्शाता है क्योंकि जब पानी नूचाई से गिरता है तो उससे धुंद सी बनती है जो धुमें जैसी दिखती है इसका मतलब है धूमरपान करने वाला पानी यह नाम इस जरने की विशेष्टा को बहुत ही सटीक रूप से वर्णित करता है जब आप इस जरने को देखेंगे तो आपको लगेगा कि पानी धूमरपान कर रहा है यह द्रिश्य बहुत ही अध्भुत और आकरशक होता है यह जरना इतना शक्तिशाली है कि इससे एक धुंद सी बनती है जो धुई जैसी दिखती है यह धुंद जरने के चारों और फैल जाती है और एक जादूई माहौल का निर्मान करती है इस धुंद में खड़े होकर आपको एक अलगी अनुभव होगा यह अनुभव आपको प्रकृतिकी शक्ति और सुन्दर्ता का एहसास कराएगा यह जादू जैसा है ब्लू नाइल फॉल्स का यह जादूई द्रिश्य आपको जीवन भर्याद रहेगा यह जगा न केवल अपनी प्राकृतिक सुन्दर्ता के लिए प्रसिद्ध है जर्ने की आवाज से हवा भर गई यह मेरे दिल में ढोल की थाप की तरह था और फिर मैंने उससे देखा पानी इतनी उचाई से गिर रहा था यह पानी के विशालकाए परदे की तरह था सूरज ने धुन्द में एक इंद्र धनुष बनाया यह पानी के ऊपर एक पुल की तरह था मैंने अपनी सांस रोक ली यह अब तक की देखी हुई सबसे खूबसूरत चीज थी ब्लू नाइल फॉल्स सिर्फ एक जर्ना नहीं है यह असल में एक साथ चार जर्ने है उनके नाम है दी स्मॉल वन और दी नौइजी वन हर एक खास है पानी नीचे एक कुंड में गिरता है आवाज इतनी तेज है ऐसा लगता है जैसे प्रकृती कोई भव्य प्रदर्शन कर रही हो मैं वहाँ खड़ा बहुत छोटा महसूस कर रहा था लेकिन मैं खुश भी था बहुत समय पहले से लोग ब्लू नाइल फॉल्स देखने आते रहे हैं बहुत समय पहले राजा और रानी यहां आते थे उन्होंने जर्ने के पास एक पत्थर का पुल बनवाया था क्या आप सोच सकते हैं वह पुल आज भी वही है यह पुराना है और थोड़ा टूटा हुआ है लेकिन यह आज भी मजबूट है यह अतीद की स्मृती की तरह है जब मैं उस पर चला तो मुझे ऐसा लगा जैसे मैं इतिहास के साथ चल रहा हूँ ब्लू नाइल फॉल्स के पास रहने वाले लोगों के पास बहुत सी कहानिया है यह कहानिया पीड़ी दर पीड़ी चली आ रही है और हर बार सुनाई जाने पर इन में कुछ नया जुड़ जाता है यहां के लोग अपने इतिहास और संस्कृती को इन कहानियों के माध्यम से जीवित रखते हैं वे बहादुर योध्धाओं और जादुई जीवों के बारे में कहानिया सुनाते हैं इन कहानियों में साहस, प्रेम और बलिदान की गाठाई होती है हर कहानी में एक संदेश छुपा होता है जो सुनने वालों को प्रेडित करता है वे कहते हैं कि जरणों की रक्षा आत्मायों करती है ये आत्माय प्रकृती की शक्तियों का प्रतीक है और उन्हें सम्मान देना बहुत महत्वकूर है जरणों के पास बैठकर कहानियां सुनना एक आध्यात्मिक अनुभव होता है एक कहानी एक विशाल साप के बारे में है यह साप जरने की आत्मा का रक्षक माना जाता है लोग कहते हैं कि यह साप बहुत ही बुधिमान और शक्ति शाली है वे कहते हैं कि साप जरने के नीचे कुंड में रहता है यह कुंड बहुत ही गहरा और रहस्य मैं है लोग इस कुंड के पास जाने से डरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि साप उनकी रक्षा करेगा यह प्रकृति की शक्ति का सम्मान करने की याद दिलाता है जरणों की गर्जना और उनकी शक्ति को देख कर लोग प्रकृति की महानता को समझते हैं यह उन्हें विनम्र और कृतज्य बनाता है। मुझे नहीं पता कि कहानियां सच हैं या नहीं, लेकिन इन कहानियों में एक जादू है, जो सुनने वालों को बांध लेता है। यह कहानियां हमें हमारे अतीद से जोड़ती है, और हमें सोचने पर मजबूर करती है। लेकिन उन्हें सुनने में मज़ा आता है। कहानियां सुनना और सुनाना यहां की संस्कृती का एक महत्वपून हिस्सा है। यह लोगों को एक साथ लाता है और उन्हें एक दूसरे के करीब लाता है। ने कहानियों के माध्यम से लोग अपने अनुभव और ज्यान को साज़ा करते हैं, बच्चे भी इन कहानियों को बड़े ध्यान से सुनते हैं, उनके लिए यह एक रूमान्चक अनुभव होता है। बुजर्गों के चेहरे पर कहानियां सुनाते समय एक अलग ही चमक होती है। उनकी आखों में अनुभव और ग्यान की छलक होती है। वे अपने जीवन के अनुभवों को कहानियों के मांध्यम से साज़ा करते हैं। कहानियों का अंत हमेशा एक हंसी और तालियों के साथ होता जब सभी लोग एक साथ खुश होते हैं और एक दूसरे के साथ अपने अनभव साज़ा करते हैं। रात के समय जब आस्मान में तारे चमकते हैं, जरने के पास का माहौल और भी खूबसूरत हो जाता है। ये समय कहानियों के जादू को और भी बढ़ा देता है। लोग धीरे धीरे अपने घरों की ओर लोटते हैं, लेकिन कहानियों का जादू उनके साथ रहता है। वे इन कहानियों को अपने दिल में बसाय रखते हैं और अगली पीधी को सुनाने के लिए तयार रहते हैं। Blue Nile Falls की कहानिया सर्फ कहानिया नहीं है, वे यहां के लोगों की आत्मा का हिस्सा है, ये कहानिया हमें याद दिलाती है कि हम सभी प्रकृति का एक हिस्सा है और हमें इसका सम्मान करना चाहिए, और इस तरह Blue Nile Falls के पास की कहानिया हमेशा जीवित रहेंगी, हमें प्रेरित करत और हमें हमारे अतीद से जोड़ती रहेंगी Blue Nile Falls एथियोपिया के लोगों के लिए महत्वपूर्ण है यह उनके इतिहास और उनकी संस्कृति का हिस्सा है वे इसके बारे में गीत गाते हैं वे इसकी तस्वीरें बनाते हैं यह जरना उनके खेतों के लिए पानी भी देता है यह उनकी फसलों को उगाने में मदद करता है ऐसा लगता है जैसे Blue Nile Falls एथियोपिया के लिए है यह घूमी और लोगों को जीवन देता है Blue Nile Falls की मेरी यात्रा एक रोमांच थी लेकिन यह खोज की आत्रा भी थी मैंने एक नई जगह और एक नई संस्कृती के बारे में जाना मैंने प्रकृती की शक्ती देखी सबसे महत्वपूर्ण बात मैंने अपने बारे में जाना मैंने सीखा कि मैं नई चीजों को आजमाने के लिए काफी बहादुर हूँ मैंने सीखा कि मैं छोटा हूँ लेकिन दुनिया बहुत बड़ी है और आश्चर्यों से भरी है Blue Nile Falls इस बात की याद दिलाता है कि प्रकृती शक्तिशाली है हमें प्रकृती का सम्मान करना चाहिए और उसकी रक्षा करनी चाहिए हमें इसे आने वाली पीडियों के लिए साफ रखना चाहिए हमें याद रखना चाहिए कि हम प्रकृती से अलग नहीं है हम इसका एक हिस्सा है जब हम प्रकृती की देखभाल करते हैं तो हम अपनी देखभाल करते हैं जब मैं Blue Nail Falls से जा रहा था तो मैं थोड़ा उदास था लेकिन मैं आभारी भी महसूस कर रहा था मैंने वास्तव में कुछ अद्भुत देखा था मुझे पता था कि मैं इसे कभी नहीं भूलूंगा मैंने जर्णों को अलविदा कहा मुझे पता था कि मैं किसी दिन वापस आऊंगा Blue Nail Falls ने मेरे दिल का एक टुपड़ा अपने कबजे में ले लिया था और मुझे पता था कि मैं इसका जादू हमेशा अपने साथ रखूंगा